और एक कारवा बनता जाता है। तो एक विजन के ऊपर काम करने का मतलब क्या होता है पता है? एक बहुत बड़े पर्पस के लिए काम करना। जब हमने सूरत में शुरुआत किया था ये गुरुकुल का, तो आपको पता हो या ना पता हो, जैसे बसंत जी ने यहाँ पर आपको बोला था, हमने गार्डन से शुरू किया था ये कंपनी। गार्डन में दो दोस्त इकट्ठा हुए और हमने सोचा हमारे जैसे प्रॉब्लम सबके हैं, हम सॉल्व करेंगे। पहला जब हमने क्लोजिंग किया, उस क्लोजिंग से तो हमने अपनी ऑफिस का डिपॉजिट दिया था। और आज अगर पीछे मुड़कर देखते हैं तो 50 से ज़्यादा प्रोफेशनल लोगों की टीम हमारे साथ है और हम प्राइवेट लिमिटेड हो गए, हमें पता भी नहीं चला पिछले 8 साल में। क्यों? क्योंकि हम एक मकसद के ऊपर काम कर रहे हैं और हमने अपील की, जो सिचुएशन थी ना वही से। हमने कभी ये नहीं सोचा कि कोई आएगा या कोई सपोर्ट करेगा। अब आप लोगों को ये सोचना है, प्रॉब्लम आपकी जिंदगी में है, चैलेंजेस आपकी कंपनी में है, उसका सॉल्यूशन लाएगा कौन? कंसल्टेंट आएंगे, लेकिन पहल तो आपको करनी पड़ेगी ना। जब आप पहल करोगे हम हाजिर हो जाएंगे और मिलकर करेंगे हम सॉल्यूशन और मिलकर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमारा काम ही है आपको डेवलप करना, आपकी टीम को डेवलप करना और आपके बिजनेस को डेवलप करना। क्लियर? आगे बढ़े? ग्रेट। अब हमें समझना है एक लीडर्स जो होता है उसके लिए क्या चीज उसके एनिमीज है, दुश्मन कौन है, क्योंकि दुश्मन को जानेंगे तभी तो उसका खात्मा करेंगे। तो सबसे बड़ा दुश्मन क्या है पता है? Too slow taking decision. बहुत सारे लोग रोज अपॉर्चुनिटी उनको आती है लेकिन डिसीजन ही नहीं लेते हैं, और डिसीजन न लेना भी एक बहुत बड़ा डिसीजन है। तो स्लो डिसीजन लेना बंद करो, फास्ट डिसीजन लेना शुरू करो। दूसरा क्या लिखा हुआ है? विजन जो होता है उसकी क्लियरिटी ही नहीं होती है। रोज सुबह काम करते हैं, रोज शाम को एफर्ट करते हैं और सोचते हैं हम हो जाएंगे कामयाब एक दिन। एक दिन ऐसा आ जाएगा कि सक्सेस मिल जाएगी, वो ऐसे नहीं आएगी। फोकस जो होता है वो सेविंग पर होता है, अर्निंग पर नहीं। भाई साहब पैसा अगर आप यहां पर बचा के रखोगे कि भाई 3 लाख 4 लाख 5 लाख गुरुकुल वाले को देना पड़ेगा, तो याद रखना 2 करोड़ 5 करोड़ 10 करोड़ अंदर आएगा भी नहीं, क्योंकि जगह आपकी कहां रोकी है? इधर। तो जा तो नहीं रहा है, दूसरा ये भी आ भी नहीं रहा है। तो कभी भी एक बिजनेसमैन की सोच है ना, वो कभी सेविंग की नहीं होनी चाहिए, ऑलवेज उसकी सोच होनी चाहिए अर्निंग, क्योंकि कमाना पड़ता है। बचा बचा के आज इस दुनिया में कोई कामयाब हुआ नहीं है, कमा के कामयाब होता है। और उसके लिए आप लोगों को एक क्वेश्चन रहेगा कि अगर कमा के कामयाब होना है तो रूल्स बनाना सीखो कि be a big businessman, spend करो, खर्चो।
क्योंकि जितना बोओगे उतना आपको पकेगा और उसको आप काट खाओगे। फिर आगे बताया गया है work delegation versus self control. खुद के कंट्रोल में से बाहर आ जाओ। बहुत सारे लोगों को कंट्रोल करने वाले कोई और ही लोग हैं जिनके हाथ में आपने रिमोट दे दिया है, वो सारे रिमोट आप अपने पास ले लो, अपना कंट्रोल खुद करो। और लोगों को कंट्रोल ना करके आपका काम है लोगों को डेलीगेट करना। और don't invest for your knowledge, जो अभी हम कभी सोचते नहीं है, करते ही नहीं है, लेकिन आज के बाद से हम क्या करेंगे, what is your knowledge budget. आज के बाद हम एक बजट प्लान करेंगे और वो बजट किस चीज का होगा, मेरे नॉलेज को बढ़ाने का। तो लिखो और डिसाइड करो कि इस साल आपका बजट क्या है आपके नॉलेज को इंक्रीज करने का, बढ़ाने का। डिसाइड करो, क्योंकि जितना आप डालोगे उसका टेन टाइम रिटर्न आएगा। तो कितना डालने वाले हो वो डिसाइड कर लो। नेक्स्ट, अब एक बहुत बेहतरीन चीज यहां पर बताई गई है कि जिस वक्त से आप बेहतर बनना बंद कर देते हैं उसी वक्त से आप बदतर बनना शुरू हो जाते हैं। या तो पर डे बेहतर बनोगे या तो पर डे बदतर बनोगे। चॉइस आपके हाथ में है कि आज मैं बेहतर बनूं या मैं बदतर बनूं। बदतर बनना मतलब कुछ नहीं करना, क्योंकि नाकामयाब होने के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, वो अपने आप हो जाता है। लेकिन कामयाब अगर होना है तो बहुत कुछ करना पड़ेगा भाई। सफलता अगर आपको अपनी जिंदगी में चाहिए तो रोज अपग्रेड करना पड़ेगा, रोज अपने आप को चैलेंज देनी पड़ेगी। और अगर फेलियर चाहिए तो कुछ मत करो, आराम से बैठो, आराम से फेलियर आ जाएगी। क्लियर? आगे बात करते हैं। अब हम समझते हैं एज अ लीडर हमें अपने अंदर कौन सी क्वालिटी विकसित करनी है या कौन सी क्वालिटी हमें अपनानी है। तो सबसे पहली क्वालिटी एज अ लीडर जो अपने अंदर होनी चाहिए, एक बुक मैं यहां पर आप लोगों को रेकमेंड करना चाहूंगा, जिस बुक से कुछ नॉलेज मैं आप लोगों के बीच में लेकर आया हूं, जिसका नाम है developing the leader within you. आपके अंदर एक लीडर है, उसको कैसे डेवलप करना है, इस बुक का सबसे पहला लर्निंग जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा, जो ये बताता है इन्फ्लुएंसर, एक लीडर जो होता है उसकी सबसे बड़ी क्वालिटी होती है वो प्रभाव डालने वाला होता है, इन्फ्लुएंसर होता है। तो इन्फ्लुएंसर होने का मतलब क्या बताया है, leadership is not about the position, it is influence. आप कौन से पोजीशन पर हो ये मैटर नहीं करता है, जिस भी जगह आप हो, आप एक्ट क्या करते हो, आप परफॉर्म क्या करते हो, वो डिसाइड करेगा कि आप एक इन्फ्लुएंसर हो। इसका मतलब क्या बता रहा है, बैक लीजिए।
ये है ना लीडर है जो काम को लेकर, टीम को लेकर चल रहा है, और ये जो है ना वो बॉस है जो क्या सोच रहा है, काम भी आगे होता जाएगा, टीम भी आगे बढ़ती जाएगी। तो ये का वाला एटीट्यूड नहीं चलेगा, ये वाला अपनाना पड़ेगा। लीड बाय एग्जाम्पल। इन्फ्लुएंस करने का मतलब अब आपको समझाता हूं, जो वो लड़के ने किया स्टोरी के अंदर, खुद ने पहले आगाज किया, फिर उसकी टीम फॉलो हुई। तो आपकी कंपनी में भी शुरुआत कहां से करनी होगी? लोग रिपोर्टिंग क्यों नहीं बनाते भाई साहब? क्योंकि आप खुद रिपोर्ट नहीं बनाते। लोग टू डू लिस्ट क्यों नहीं बनाते भाई साहब? आप खुद टू डू लिस्ट नहीं बनाते। लोग ड्रेस कोड में क्यों नहीं आते? आप खुद नहीं आते। लोग टाइम पर क्यों नहीं आते? आप खुद नहीं आते। प्रॉब्लम इधर है, उधर बाद में होगी सॉल्व, शुरुआत यहां से होनी पड़ेगी, बराबर। नेक्स्ट, अब हमें समझना पड़ेगा एक्टिविटीज 9 और पेज नंबर 40, 34 एंड 35 ओपन कीजिए। बहुत ही अच्छी लाइन यहां पर आप लोगों के बीच में दिखाई दे रही होगी जो यहां पर शेयर की गई है, ये वाला एक्टिविटीज। कोई भी इंसान जो होता है, जो अपना बिजनेस शुरू करता है, उसका ग्राफ क्या होता है? तो वो शुरुआत करता है एज अ ट्रेडर, उसके बाद वो बनता है मैनेजर, उसके बाद बनता है वो लीडर, और उसके बाद बनता है वो लीपर। और ये पूरी जिंदगी जो उसकी लाइफ की होती है, ये 3 साल की होती है। 3 year, 3 year, 3 year, total कितना हो गया? प्लस 1 ईयर। ये तीन तीन साल अगर वो स्पेंड करेगा as a trader, as a manager, as a leader, तो उसके बाद वो बनेगा लीपर। जबकि इंडिया का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, 98% लोग जो है वो यहां पर फंसे एमएसएमई में। या तो वो खुद ट्रेडर बन चुके हैं या तो वो खुद मैनेजर बने। तो बनते हैं ट्रेडर में से मैनेजर, फिर फिर से मैनेजर में से आ जाते हैं ट्रेडर, ग्रो नहीं होते या फंस जाते। तो गुरुकुल का काम है यहां से आपको यहां लाना, यहां से आपको यहां लेकर जाना, यहां से आपको यहां लेकर जाना। और इसलिए हमारा जर्नी 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, 50 साल का होगा या लाइफ टाइम हो सकता है, क्योंकि ये जर्नी खत्म नहीं होता, ये शुरू ही रहता है। और हम आपको पहुंचाएंगे लीपर पर, ये हमारा कमिटमेंट है।
तो अब आपको समझना पड़ेगा कि लीडर जो होती है उसकी क्या लायकात होती है या क्या काबिलियत होती है और आपके अंदर कौन सी है। ये सारे उसके सिम्टम्स दे दिए हैं, होमवर्क के अंदर लिख लीजिए, ये आपको घर से करना है। और नेक्स्ट आपको ये करके आना है कि क्या तीन चेंजेस आप करोगे। यहां पर लिखिए आई खुद के अंदर, यहां पर लिखिए टीम और यहां पर लिखिए कंपनी। ये तीनों तीन के अंदर तीन तीन चेंजेस लेकर आने हैं आपको कि क्या बदलाव आप लेकर आओगे, क्या एक्शन लोगे आप। ये आप लोगों को खुद को डिसाइड करना है आज की मीटिंग कंप्लीट होने के बाद। नेक्स्ट, अब बात करते हैं दूसरी क्वालिटी। तो एक लीडर के अंदर दूसरी क्वालिटी ये होनी चाहिए, प्रायोरिटीज। एक प्रोफेशनल पर्सन होता है वो प्रायोरिटीज के हिसाब से काम करता है और एक न्यू कमल जो होता है वो सभी चीजों को प्रायोरिटी में लेकर चलता है। और आप सब लोगों को ये परेशानी होती होगी, पूरे दिन में काम आप करते हो, मेन काम रह जाता है, बाकी के सारे काम हो जाते हैं। होता है? और ये होने का सबसे बड़ा कारण ये है, हम प्रायोरिटी सेट नहीं कर पाते। देखते हैं कैसे होता है प्रायोरिटी सेट। आगे सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा सबसे महत्व का काम कौन सा है, फिर आपको मैच करना पड़ेगा सबसे जरूरी कितना है, तात्कालिक कितना है, उसके बाद आपको लेना पड़ेगा सबसे पहला उसी को, क्योंकि ये काम आप ही कर सकते हो और कोई नहीं कर सकता है। फिर आपको लिस्ट बनाने के बाद देखना पड़ेगा सबसे महत्व का काम कौन सा है और कम तात्कालिक मतलब कम प्रायोरिटी वाला कौन सा है, और उसको फिर आपको क्या करना पड़ेगा, डेडलाइन देनी पड़ेगी। ये आज करूंगा, दो दिन बाद करूंगा, एक हफ्ते के बाद करूंगा। फिर आएगा तीसरा, कम महत्व का काम और उच्च तात्कालिक वाला काम। तो यहां पर आपको क्या करना है, प्रतिनिधित्व। खुद करना नहीं है, करवाना है, खाली आपको रिपोर्ट लेना है। और लास्ट में आएगा कम महत्व का और कम तात्कालिक, तो इसको आपको क्या करना है, जाने देना है, छोड़ देना है। तो अब आपको एनालिसिस करना है टू डू लिस्ट के अंदर से कि कौन सा काम मेरे फर्स्ट प्रायोरिटी में आएगा, कौन सा काम मेरी सेकंड प्रायोरिटी में आएगा, कौन सा काम थर्ड प्रायोरिटी में आएगा और कौन सा फोर्थ में आएगा। क्लियर? और उसी के हिसाब से आपको डिसीजन लेने हैं। अब मैं आपको पूछता हूं एक सवाल, बराबर? अगर आपके ऑफिस के अंदर पेज खत्म हो गए ए फोर साइज के और उसको लेकर आना है, ये आपके लिए कौन सी प्रायोरिटी का काम है? ये तीन में से, चार में से
थर्ड।
कम।
કમ તાત્કાલિક.
कम तात्कालिक है ना, लेकिन लोग सबसे पहली प्रायोरिटी उसको लेकर चलते। હું જ જઈશ ને હું જ લઈ આવીશ, કારણ કે સૌથી સસ્તું ક્યાં મળે ને મને ખબર છે। ये अपना दिमाग होता है।
બાર્ગેનિંગ કરશું.
यस, बिल भरना या टाइम पर सारे बिल का जो ड्यू है वो क्लियर करना, ये कौन सा प्रायोरिटी वाला काम है?
કમ તાત્કાલિક.
ये जो है वो कम महत्व का है लेकिन तात्कालिक है, क्योंकि उसकी डेडलाइन आज ही आ गई है। लेकिन हम करते क्या है, खुद जाते हैं भरने के लिए, जबकि हमें करना क्या है, टीम को दे देना है, बोलना है तू भर। ऑफिस खोलना, शॉप खोलना, बत्ती करना, टीम के साथ मीटिंग करना, ये प्रायोरिटी में कौन सा आएगा? पहला वाला कौन सा आएगा, दूसरा वाला कौन सा आएगा और तीसरा वाला कौन सा आएगा? क्योंकि एग्जाम्पल से आपको क्लियर होगा। रोज खोलना और रोज बंद करना, ये कौन सी प्रायोरिटी में आपका रहना चाहिए?
લાસ્ટ.
लास्ट में जाना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोगों के पास अभी भी चाबी होगी और वो खुद जाएंगे ना फिर ही खुलेगा। क्यों? क्योंकि ऊपर से संस्कार मिले हमें ऐसे कि यही करना होता है और यही करते हैं हम। फिर हमें समझना पड़ेगा मीटिंग करना ये कौन सी प्रायोरिटी वाला काम है। टीम के साथ रोज सुबह,
First.
ये फर्स्ट प्रायोरिटी वाला है और ये हम नहीं करते। टू डू लिस्ट बनाना हमारे लिए कौन सी प्रायोरिटी वाला काम है?
First.
तो ये आपको डिसाइड करना है आपके सिचुएशन के हिसाब से। ये खाली मैं एग्जांपल दे रहा हूं। अब आप पूरे दिन में क्या करते हो आपने लिख ही लिया है, अब उसको आपको प्रायोरिटी में सेट करना है टू डू लिस्ट के अंदर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। ये एक्टिविटीज है पेज नंबर, अ, 37 और एक्टिविटीज नंबर 10, जहां पर आपको दिया है 20% काम जो है वो आपको 80% रिजल्ट देंगे और 80% काम आपको 20% रिजल्ट देंगे। 80-20 रूल्स। तो ये आपको IHW में करना है होमवर्क। अब आपको लिखना है 80% काम आपके कौन से है जो आपको 20% रिजल्ट दे रहे हैं और 20% काम कौन से है जो आपको 80% रिजल्ट दे रहे हैं। क्लियर? आगे अब आपको समझ लेना है कि एज अ लीडर आपको करना क्या है, एज अ लीडर आपके कौन से काम रहेंगे। कोई बताएगा कि एज अ लीडर आपके काम क्या होने चाहिए एक्चुअल में? आज आपको बता देता हूं कि एज अ लीडर आपके कौन से ये 20% काम है जो काम करने से आपको परिणाम 80% मिलेंगे, जो आपको ही करना है। जिसमें सबसे पहला काम है सीआरएम करना, Customer relationship build करना, ये आपसे बेहतर कोई नहीं कर सकता है और ये आपको ही करना है। ये वाला काम आपके अंडर में होना चाहिए। दूसरा काम जो आपको करने की जरूरत है, R and D, research and development करना, नई नई प्रोडक्ट, नई नई सर्विस, नई नई चीजों को लेकर आना और मार्केट में जाकर ढूंढना नया क्या हो रहा है, ये आपका काम है, क्योंकि आपसे बेहतर ये कोई नहीं कर सकता। तीसरा काम मार्केटिंग एंड ब्रांडिंग, नई नई जगह, नए नए एरियाज के अंदर जाना, मार्केटिंग ब्रांडिंग करना, नया प्रचार करना और नए नए मेथड ढूंढ कर लाना। और चौथा सबसे ज्यादा जरूरी काम, new ideas for business development, new ideas for business development. रोज नए नए आइडियाज ढूंढना कि मेरा धंधा मैं कैसे बढ़ाऊं, ये आपके काम है। अब सवाल ये है, ये हम करते ही नहीं, और जवाब ये है इसके अलावा हम सब करते हैं, तो हम ग्रो कैसे हो गए? क्लियर है? आपका टाइम यहां पर जाना चाहिए एज अ लीडर, बाकी के सारे काम करने के लिए लोग अवेलेबल हैं। अब हम समझते हैं तीसरी चीज, इंटीग्रिटी और ऑनेस्टी। एक लीडर का लक्षण होना चाहिए क्या कि I am same for inside as well outside. मैं जैसा हूं मैं वैसा ही रहूंगा, मैं बदलूंगा नहीं। ये एक लीडर की पहचान होती है। नहीं तो कई बार क्या होता है, आपसे कोई और कमिटमेंट, आपसे कोई और कमिटमेंट, आपसे कोई और कमिटमेंट, एक ही इंसान तीन जगह तीन तरीके से बदलता है। इंसान एक ही, कमिटमेंट बदल जाता है। लेने के टाइम पर कुछ और कमिटमेंट, देने के टाइम पर कुछ और कमिटमेंट, मांगने के टाइम पर कुछ और कमिटमेंट, ऐसा नहीं चलेगा। नेक्स्ट, लीडर जो होता है उसको ऑलवेज ये ध्यान रखना है कि आप जो चीजें करेंगे ईमानदारी के साथ तो आपको भी ऐसी ही टीम मिलेगी ईमानदारी के साथ, आपको ऐसे ही कस्टमर मिलेंगे ईमानदारी के साथ। आप जैसे होगे ना वैसे ही आपके लोग होगे। तो आपको डिसाइड करना है कि किस लेवल पर आपको ये चीज मेंटेन करना है। और इंटीग्रिटी का मीनिंग ही ये होता है living it myself before leading other. किसी को लीड करने से पहले जो चीज आप चाहते हो उसके हिसाब से खुद जीना शुरू करो, क्योंकि खुद जब आप उस चीजों को जियोगे आपको पता चलेगा सामने वाला उस प्रॉब्लम में अगर आया तो उसको क्या सॉल्यूशन देना है, या लीड कर पाओगे। बोलते हैं ना कि जो टेस्ट आपने लिया ही नहीं है वो टेस्ट का बनाओगे कैसे और लोगों को खिलाओगे कैसे।